Hello friends, welcome back to my channel. आज के इस वीडियो में बात करेंगे Dream 11 women super smash 2022 के 19th match के बारे में फ्रेंड्स, जो कि Wellington Blaze versus Otago Sparks के बीच है। और इस मैच को आप कल सुबह के तीन बज के चालीस मिनट से देख सकते हैं फ्रेंड्स, फैनकोड ऐप में भारतीय समय अनुसार। और यह मैच वेलिंगटन के Basin Reserve में खेला जाने वाला है। पिच की बात की जाए तो पिच बैलेंस्ड है। फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर 120 देख सकते हैं फ्रेंड्स। वेदर की बात की जाए तो हल्के बारिश होने की संभावना है। टेम्परेचर 17 डिग्री सेल्सियस रहने वाली है। तो फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार देख रहे हैं मेरी वीडियो को, तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस आपको सबसे पहले मिल सके। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स और फर्स्ट कमेंट में आपको मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा फ्रेंड्स, वहां से आप मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं सारे मैचेस की फिक्स्ड रिपोर्ट के लिए। अब अगर Wellington Blaze के पिछले पांच मैचेस की बात की जाए फ्रेंड्स, तो पांचों मैचेस में जीत हुई है। वहीं Otago Sparks के अगर पिछले पांच मैचेस की बात की जाए फ्रेंड्स, तो चार मैचेस में जीत हुई है, एक मैच में हार हुई है। वहीं अगर प्रीवियस ईयर के five head to head matches की बात की जाए फ्रेंड्स, तो पांचों ही बार Wellington Blaze वुमेंस की जीत हुई है। और अगर दोनों टीम्स के प्लेइंग इलेवन की बात की जाए फ्रेंड्स, तो Wellington Blaze से Maddy Green, Leigh Kasperek, Thomasin Newton, Amelia Kerr, Jessica McFadden, Jess Kerr, Rebecca Burns, Deanna Durie, Zara Jetley, Menka Singh और Georgia Plimmer, ये हो सकती हैं प्लेइंग इलेवन Wellington Blaze की। और अगर Otago Sparks के प्लेइंग इलेवन की बात की जाए फ्रेंड्स, तो Otago Sparks से Suzie Bates, Polly Inglis, Katey Martin, Kate Ebrahim, Caitlin Blakely, Emma Black, Eden Carson, Molly Lee, Bella James, Sophie Oldershaw और ओलिविया गेन, ये हो सकती हैं प्लेइंग इलेवन Otago Sparks की। अब अगर points table की बात की जाए फ्रेंड्स, तो points table पे Otago Sparks की टीम फर्स्ट पोजीशन पे 24 पॉइंट्स के साथ हैं। सेवन मैचेस खेली हैं, सिक्स मैचेस में जीत हुई है। वहीं Wellington Blaze वुमेंस की टीम सेकंड पोजीशन पे 20 पॉइंट्स के साथ हैं, फाइव मैचेस खेली हैं और पांचों ही मैच में जीत हुई है। अब अगर मैच विनर की बात की जाए फ्रेंड्स, तो दोनों टीम्स को कंपेयर करने पे कल के इस 19th match में Wellington Blaze वुमेंस के जीतने के चांसेस मेरे अनुसार ज़्यादा हैं। आपकी क्या थिंकिंग है फ्रेंड्स इस 19th match को लेकर? आपके अनुसार कौन सी टीम जीत सकती है? आप अपनी राय मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है फ्रेंड्स तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करना ना भूलें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस आपको सबसे पहले मिल सके। साथ ही साथ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ये वीडियो शेयर करें फ्रेंड्स। मुलाकात होगी अगले वीडियो में। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।